udaipur में कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं। देश में लापरवाही के कारण दैनिक पॉजिटिव दर साढ़े चार फीसदी पर पहुंच गई है। शुक्रवार को udaipur में नौ मामले सामने आए थे तो वहीं शनिवार को पांच नए केस सामने आए हैं और वहीं दूसरी ओर udaipur में कोरोना वैक्सीनेशन की रफ्तार बेहद सुस्त है। वैक्सीनेशन शुरू हुए लगभग डेढ़ साल बीत चुका है। तीन लहरें गुजर जाने के बावजूद अब तक udaipur में 90 प्रतिशत वैक्सीनेशन भी नहीं हो पाया है। वहीं प्रिकॉशनरी डोज भी ना के बराबर ही अब तक लगी है। इसका खुलासा हाल ही में सामने आई चिकित्सा विभाग की वैक्सीनेशन रिपोर्ट से होता है। ताजा रिपोर्ट से पता चलता है कि 23 जून 2022 तक udaipur जिले में महज तीन दशमलव बहत्तर प्रतिशत लोगों ने ही प्रिकॉशनरी डोज ली है। हेल्थ डिपार्टमेंट का udaipur में 21 लाख लोगों को प्रिकॉशन डोज देने का टारगेट है, मगर अब तक इसमें से सिर्फ अस्सी हजार लोगों ने ही वहीं udaipur के ग्रामीण इलाकों में तो हाल और भी बुरा है। udaipur के कई ब्लॉक्स में तो एक प्रतिशत भी प्रिकॉशन डोज नहीं ली गई है। udaipur जिले के तेरह ब्लॉक में सिर्फ udaipur शहर को छोड़ किसी भी ब्लॉक में पांच प्रतिशत से ज्यादा वैक्सीन की डोज नहीं ली गई है। वयस्कों के साथ साथ udaipur में बच्चों का वैक्सीनेशन भी काफी धीरे है। udaipur में अब तक बारह से पंद्रह साल के सिर्फ तीस प्रतिशत बच्चों का वैक्सीनेशन हुआ है। वहीं पंद्रह से अठारह साल के बच्चों का भी पूरा वैक्सीनेशन नहीं हो सका है। लगभग बीस प्रतिशत बच्चों को तो पहली डोज तक नहीं लग सकी है। सीएमएचओ डॉक्टर दिनेश खराड़ी का कहना है कि लोगों को आगे आकर वैक्सीनेशन की प्रिकॉशन डोज लगानी चाहिए। साथ ही चिकित्सा विभाग भी इसके लिए पूरी तरह तत्पर है। अलर्ट राजस्थान भी udaipur वासियों से यही अपील करता है कि अपना अपना जल्द से जल्द वैक्सीनेशन करवाएं और स्वस्थ रहें।